आज मैं आपके साथ जो स्टॉक एनालाइज करने वाला हूं ये हाल ही में दो बार प्रिसिजन असिस्ट में फीचर हुआ है, तो इसका डिटेल एनालिसिस प्रिसिजन असिस्ट में अवेलेबल है। पिछले महीने भी है, यानी लॉन्ग टर्म के व्यू से भी है और शॉर्ट टर्म के व्यू से भी है। डेट्स मैं आपको बताऊंगा, एनालिसिस भी दिखाऊंगा, तो ये पूरा वीडियो ज़रूर देखिए ताकि सारी चीज़ें आपको ठीक से समझ में आ जाए। मेरा नाम है Mandar Jamsandekar और आपका स्वागत है इस यूट्यूब सेशन में। तो मेरे पीछे आपको gujalkali का चार्ट दिख जाएगा। अब शुरुआत करते हैं मंथली चार्ट के साथ। अ, जैसे मैंने आपको बताया कि मंथली में, अ, हाल ही में प्रिसिजन असिस्ट में इसका, इसने फीचर किया हुआ है। तो ये जो लास्ट मंथ का क्लोजिंग आपको यहाँ पे दिख रहा है, ये देखिए, ये वाला थर्टी फर्स्ट ऑफ मार्च। तो थर्टी फर्स्ट ऑफ मार्च को इसका आपको इन्वेस्टमेंट वाला जो एनालिसिस है वो प्रिसिजन असिस्ट में मिल जाएगा। ये देखिए, मैं आपको दिखा देता हूँ थर्टी फर्स्ट ऑफ मार्च, ये थर्टी फर्स्ट ऑफ मार्च, ये देखिए, ये gujalkali का आपको एनालिसिस इस तरीके से प्रिसिजन असिस्ट में मिल जाएगा। मंथली चार्ट, नाइन मंथ का टाइम फ्रेम है, स्टॉप लॉस क्या है, टारगेट क्या है और रिस्क रिवॉर्ड रेशियो क्या है, प्रॉफिट बुकिंग कहाँ से स्टार्ट होता है, ऐसी सारी चीज़ें इस स्टॉक के बारे में ऑलरेडी प्रिसिजन असिस्ट में अवेलेबल है। तो ये और आपने देखा ही होगा, नहीं देखा होगा तो ये देख लीजिए। अब ये चार्ट अगर आप देखो, पूरा अगर चार्ट देखते हैं तो आपको एक चीज़ समझ में आ जाएगी कि 2016-17 से इसमें एक अच्छी खासी मूव स्टार्ट हो गई। ये वाली जो अप मूव है बढ़िया सी, ये 2016-17 में स्टार्ट हो गई। अगले एक दो साल ये चली, लेकिन जिस तरीके का एक अप मूव देखने को मिला उसी तरीके का अगले दो साल में हमें एक डाउनफॉल भी देखने को मिला। कोविड का पीरियड यानी मार्च 2020 के बाद इसमें फिर से एक बार उछाल देखने को मिला है और एक बढ़िया सा अप ट्रेंड भी देखने को मिला है। ठीक है, अब मैं ये चार्ट थोड़ा सा जूम कर लेता हूँ, यानी मैं आपको ठीक तरीके से ये पूरा चार्ट दिखा पाऊँ। ये देखिए लेटेस्ट वाला। अब लेटेस्ट वाला अगर चार्ट देखते हैं तो आपको एक चीज़ समझ में आ जाएगी कि मार्च 20 के फॉल के बाद ये यहाँ से जो स्टॉक ऊपर चला, ये यहाँ पे आप देख सकते हैं किस तरीके का एक अपमूव बना है ना। और ये अपमूव बनने के बाद यानी 100, 180, 200 के लेवल से ये स्टॉक ऊपर में 850 के लेवल्स तक ऊपर चला। उसके बाद ये जो पाँच महीने का कंसोलिडेशन भी आपको यहाँ पे दिख जाएगा। तो पाँच महीने स्टॉक ने एक नैरो रेंज में ट्रेड करके कंसोलिडेट भी कर लिया, ऊपर में प्रॉफिट बुकिंग, नीचे से अंडर करंट। और पिछले महीने थर्टी फर्स्ट ऑफ मार्च को जो मैंने अभी आपको एनालिसिस दिखाया प्रिसिजन असिस्ट वाला, तब इस स्टॉक ने यहाँ पे फिर से एक बार एक फ्रेश ब्रेकआउट जनरेट कर दिया।
है ना क्लियर? तो इन्वेस्टमेंट का ऑलरेडी थर्टी फर्स्ट मार्च को इसमें व्यू बन चुका है। अब शॉर्ट टर्म, अब ऐसा हो सकता है कि शायद आपने ये अपॉर्चुनिटी मिस कर ली हो, तो आपके मन में ये सवाल आ सकता है कि क्या मैं ये अपॉर्चुनिटी कैच कर सकता हूँ, क्या ये मेरे लिए अपॉर्चुनिटी बन सकती है अब आगे जाते हुए। तो हम फिर इस राय के लिए एक अगली INVITATION की राह देखेंगे। तो एक INVITATION मिस हो गया हो तो अगला INVITATION कब आने वाला है, तो अगला INVITATION जब कब आएगा तब हमने उस पर एनालिसिस करके फिर डिसाइड करना है, है ना। तो ये तो हो गया मंथली चार्ट। अब देखते हैं इसका वीकली चार्ट। ये देखिए वीकली पे आपको यही कंसोलिडेशन और इस वो जो मूव है वो यहाँ पे दिख भी जाएगी। इस पे अभी फिलहाल तो लेटेस्ट में कुछ है नहीं। अब डेली चार्ट देखते हैं। देखिए डेली चार्ट पे आपको ये देखिए ये डेली चार्ट है, ये मैं एडजस्ट कर देता हूँ। अब ये भी अगर आप देख लो डेली चार्ट तो यहाँ पे भी आपको समझेगा कि फरवरी के लास्ट वीक के बाद एक बढ़िया सा अप मूव, उसके बाद यहाँ पे एक कंसोलिडेशन, और ये जो 20 तारीख की कैंडल है यहाँ पे एक ब्रेकआउट। तो 20 तारीख को भी इसका डिटेल एनालिसिस प्रिसिजन असिस्ट में अवेलेबल है, मैं आपको दिखा देता हूँ एक ही सेकेंड। सो शॉर्ट टर्म का जो व्यू है, तो ऐसा नहीं है कि थर्टी फर्स्ट मार्च को मैंने मिस कर दिया तो मेरी अपॉर्चुनिटी मिस हो गई, ऐसी बात होती नहीं है। प्राइस हमेशा, प्राइस की इच्छा होती कि आपने पोजीशन लेनी चाहिए, तो प्राइस आपको अपॉर्चुनिटी देते रहेगी। ये देखिए ट्वेंटी ऑफ अप्रैल मैंने डेट सिलेक्ट कर ली, आप भी आपके मशीन पे देख सकते हैं ये। तो, अ, गुजरात अल्कली, उस दिन तीन स्टॉक्स थे, गुजरात अल्कली, इंगरसोल रैंड और ये एमएफएल, ठीक है। तो ये गुजरात अल्कली का ये आपको शॉर्ट टर्म चार्ट पे जो एनालिसिस उस दिन बना वो आपको यहाँ पे डिटेल में मिल जाएगा कि ये स्टॉप लॉस क्लोजिंग है, ये स्टॉप लॉस है, ये टारगेट है, ये रिस्क रिवॉर्ड रेशियो है, 10 दिन का टाइम पीरियड है, पार्शियल प्रॉफिट बुकिंग कहाँ से स्टार्ट होता है, ये सारी चीज़ें आपको यहाँ पे मिल जाएगी। दिख रहा है ना आपको ये क्लियर सब पैटर्न विटर्न प्लॉट किया हुआ। आपने अगर मेरा मेंटरशिप प्रोग्राम ज्वाइन नहीं किया है तो कर लीजिए, नीचे मेरा नंबर दिया है, इस नंबर पे आपका इंटरेस्ट मुझे व्हाट्सएप मैसेज कर दीजिए, मेरी टीम आपके कांटेक्ट में आ जाएगी, आपको तुरंत एनरोल करा लेगी, आपका हाथ पकड़ेंगे, आगे लेके जाएँगे। ओवरऑल अगर आप देखो, अब ऐसा भी हो सकता है कि चलो 20 तारीख का भी मैंने मिस कर दिया, अब मैं क्या करूं। अब उस केस में 20 तारीख का आपने मिस कर दिया, नो प्रॉब्लम। अब आपने क्या करना है, तो बेसिकली आपने आपका जो रिस्क रिवॉर्ड रेशियो है रिकैलकुलेट करना है। जो एनालिसिस 20 तारीख का है उसके हिसाब से आपने रिस्क रिवॉर्ड रेशियो रिकैलकुलेट करना है। रिस्क अगर आपको जचती है तो आपने ट्रेड लेना है, ये सिंपल सी बात है। तो कोई कभी भी आपके मन में अगर ये सवाल आता हो कि क्या मैंने ये पोजीशन लेनी चाहिए, तो उस पर जवाब आपको कहाँ से मिलने वाला है, तो रिस्क से मिलने वाला है। रिस्क कैलकुलेट करना है। रिस्क अगर वहाँ पे जचता है आपको, आप अफोर्ड कर सकते हो, तो आपने पोजीशन बनानी है, सिंपल। आपको लगती है रिस्क ज़्यादा है, क्वांटिटी भी आप वेरी करके आपके रिस्क कम ज़्यादा कर सकते हैं। क्लियर? ओके। अब और एक चीज़, चलिए ऐसा सोचते हैं कि चलो ये भी हमने मिस कर दिया, तो अब अगला INVITATION कब आएगा? तो बेसिकली आप अगर ये ओवरऑल चार्ट देखो तो आपको यहाँ पे पूरा कंसोलिडेशन ही दिखने वाला है। तो 20 तारीख की भी अगर आपने अपॉर्चुनिटी मिस कर दी हो तो ऐसा हो सकता है कि आप 20 तारीख की अपॉर्चुनिटी मिस कर दी तो नो प्रॉब्लम। ये देखिए, ये दिख रहा है आपको ये पूरा कंसोलिडेशन यहाँ पे है ना, क्लियर कंसोलिडेशन। और इस कंसोलिडेशन का ब्रेकआउट, यहाँ पे ब्रेकआउट जब कब बनता है तो ये एक फ्रेश INVITATION बनेगा। आज की अगर आप प्राइस मूव देखो तो मुझे लगता है कि यहाँ पे ब्रेकआउट बन चुका है, है ना। तो सिर्फ आपने क्या करना है, तो शाम को जब डेटा आएगा तब आपने ये चार्ट ओपन करना है और यहाँ पे देख लेना है कि अरे यहाँ पे क्या वैलिड ब्रेकआउट बना है कि नहीं बना है। अगर वैलिड ब्रेकआउट बना हो तो आपको इसका डिटेल एनालिसिस प्रिसिजन असिस्ट में मिल ही जाएगा फिर से एक बार। तो प्राइस, यानी ये एग्जाम्पल से मुझे आपको ये बताना है कि थर्टी फर्स्ट मार्च को INVITATION मिला, आपने मिस कर दिया, 20 अप्रैल को वापस एक बार मिला, चलो आपने मिस कर दिया, शायद फिर से एक बार 26 अप्रैल को फिर से एक बार INVITATION बना हो, ऐसा हो सकता है, समझ में आया। तो INVITATION प्राइस आपको देते रहेगा, लेकिन INVITATION पे ट्रेड करना ये बहुत इंपॉर्टेंट होता है। INVITATION पे ट्रेड करना इंपॉर्टेंट इस चीज़ के लिए होता है, जब आप INVITATION पे ट्रेड करते हो तो एक लॉजिकल ट्रेड होता है, उसके पीछे सारे वैलिड रीजंस होते हैं, सारे वैलिडेशंस और कंफर्मेशंस होते हैं। तो आप जब एक लॉजिकल ट्रेड लेते हो तब आपके पास एक लॉजिकल स्टॉप लॉस होता है, आपके पास एक लॉजिकल टारगेट होता है, यानी प्राइस टारगेट होता है, आपके पास एक लॉजिकल टाइम टारगेट होता है, आपके पास एक logical risk to reward ratio होता है। ये सारी चीज़ें आपके हाथ में होती है और ये इस तरीके का डेटा जब हाथ में होता है तब बहुत आसान होता है आपको एक डिसीजन लेना, इस लेना है नहीं लेना है, पूरा डेटा है आपके हाथ में, तो वो आसान करता है आपका ये डिसीजन मेकिंग, जो डिसीजन मेकिंग है वो आसान हो जाता है। समझ में आ गया? तो ये gujalkali के लिए है। अब अगर इसमें आज वैलिड ब्रेकआउट बना हो तो इसका डिटेल एनालिसिस आपको प्रिसिजन असिस्ट में आएगा, उस केस में इसका ऊपर का टारगेट भी आ जाएगा। पहले दो टारगेट्स तो मैंने आपको दिखा दिए प्रिसिजन असिस्ट वाले, तो उस केस में एक फ्रेश स्टडी करेंगे, एक फ्रेश, अ, स्टडी करके एक फ्रेश एनालिसिस करेंगे, एक टारगेट डिसाइड करेंगे, एक स्टॉप लॉस डिसाइड करेंगे, एक टाइम टारगेट डिसाइड करेंगे। ये सारी चीज़ें अगर वैलिड हो तो आपको प्रिसिजन असिस्ट में आज मेरी तरफ से मिल जाएँगी। ये है गुजरात अल्कली, तो इस पे ध्यान दीजिए, इसमें इंटरेस्टिंग, ये स्टॉक इंटरेस्टिंग लग रहा है और लॉन्ग टर्म पे भी दिख रहा है, यानी इन्वेस्टमेंट के तौर पे भी दिख रहा है अगर आप Investor हो तो, और शॉर्ट टर्म के तौर पे भी दिख रहा है अगर आप Positional Trader हो तो या short term Investor हो तो।
क्लियर? इसलिए आज ये स्टॉक मैंने डिस्कस किया हुआ है। ये है गुजरात अल्कली। ये वीडियो आपके दोस्तों के साथ भी शेयर कीजिए ताकि उन्हें भी पता चले किस तरीके की अपॉर्चुनिटी बनती है और किस तरीके से काम करना है, INVITATION क्या होता है और उसके पीछे के रीजंस क्या हैं। आपने मुझे इस वीडियो में ज्वाइन किया इसलिए आपका धन्यवाद। आपका Mandar Jamsandekar.